I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट लेसन नंबर सेवन LBF publication की जो बुक है क्लास एट की, उसका लेसन नंबर सेवन है Athletics. क्या बोलते हैं इसको? Athletics. Athletics का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, वो आपको समझ में आ जाएगा। जो कुछ गेम्स होते हैं जैसे रनिंग, जंपिंग, थ्रोइंग, इस टाइप के जो गेम्स होते हैं ना, इसको जो इसको कंसिडर किया जाता है Athletics के अंदर, ठीक है ना स्टूडेंट। ठीक है, ये एक प्रकार की फिजिकल एक्सरसाइज के लिए पहले शुरुआत हुई थी और बाद में एक competition बन के आगे बढ़ गई ये गेम्स, ठीक है ना। देखो सारी चीजें आपको पता चलेगी यहाँ पर। Athletics means physical exercise specially of track and field. क्या होता है Athletics का मतलब? इसका मतलब होता है शारीरिक व्यायाम, फिजिकल एक्सरसाइज, ठीक है ना। Specially for track and field. Track and field का मतलब होता है रनिंग के लिए, जंपिंग के लिए और थ्रोइंग के थ्रू, है ना। थ्रोइंग का मतलब जैसे भाला फेंकते हैं हम लोग, गोला फेंकते हैं लोहे का जो बना होता है, ठीक है ना। और जो है ना जेवेलिन मतलब भाला जो लंबा सा एक नुकीला एक होता है, है ना, लोहे का आगे नोक लगा होता है और एक स्टिक होती है उसमें, उसको बोलते हैं भाला। तो इस टाइप की चीजों फेंकना, है ना, गोला फेंकना लोहे का जो होता है, है ना, आयरन का, जंपिंग, रनिंग, इस टाइप की जो चीजें आती उसको इसमें कंसीडर किया जाता है, उसको बोलते हैं track and field. समझ गए? ट्रैक क्यों बोला है? देखो ट्रैक का मतलब होता है एक रनिंग के लिए आपको पूरा का पूरा एक रोड टाइप का कुछ ट्रैक की जरूरत पड़ती है ना, उसको बोलते हैं ट्रैक, ठीक है ना, वहां पर दौड़ना पड़ता है। तो ये फील्ड वाला यानी इंडोर गेम नहीं, आउटडोर गेम है इस प्रकार से, ठीक है ना। The word athletic comes from the Greek word athles. जो athletic word एथल से आता है, athles का मतलब क्या आता है? Which means competition, ठीक है। तो यहां से इसका ओरिजिन हुआ हुआ है। Athletics is mainly divided into track events that include sprints, middle distance, long distance, obstacle race, etc. and field events like long jump and javelin throw, etc. देखो समझ में आ जाएगा आपको। Athletics क्या है स्टूडेंट, उसे बांटा गया है ट्रैक इवेंट्स। देखो track and field बोला है ना, तो ट्रैक इवेंट्स का मतलब जिसमें एक ट्रैक की जरूरत पड़ती है ऐसे लंबे से, वो रनिंग के लिए पड़ती है, है ना, रनिंग के टाइम। जैसे कि उसमें स्प्रिंट आता है, स्प्रिंट मतलब स्मॉल डिस्टेंस की जो रनिंग होती है, सौ मीटर की दौड़, दो सौ मीटर की दौड़। मिडिल डिस्टेंस में थोड़ा सा चार सौ, आठ सौ, हजार मीटर तक की दौड़ आ जाती है। लॉन्ग डिस्टेंस वाला जो है, और फिर ऑब्स्टेकल रेस की बात करते हैं ना, लॉन्ग डिस्टेंस रेस है ये आपकी थ्री थाउजेंड मीटर से स्टार्ट होती है, फिर एट थाउजेंड, टेन थाउजेंड और मैराथन तक जाती है ना। और एक होता है ऑब्स्टेकल रेसेस, उसमें क्या होता है, रनिंग जैसे हम करते हैं ना स्टूडेंट, तो उसके बीच में कुछ ऐसे ऑब्स्टेकल लगा देते हैं, उसके ऊपर से जंप करके हमें बीच बीच में कूदना पड़ता है, कूदते टाइम बीच बीच में जंप भी इसमें इंक्लूड हो जाती है स्टूडेंट, ठीक है ना।
तो ये जो एक्सेट्रा एंड फील्ड इवेंट की अगर बात करें, इसको ट्रैक इवेंट बोल देते हैं। कौन से इवेंट? ट्रैक इवेंट, क्योंकि दौड़ते टाइम एक ट्रैक की जरूरत पड़ती है। तो देखो आप फील्ड इवेंट देखो, इसमें क्या होता है, आपकी लॉन्ग जंप हो गई, जेवेलिन थ्रो हो गया और एक्सेट्रा। जेवेलिन का मतलब होता है भाला, है ना, जो ऐसा नुकीला होता है उसको बोलते हैं भाला, ठीक है ना स्टूडेंट, इस टाइप से है। देखो आगे क्या लिखा हुआ है, मॉडर्न track and field, हाँ यहाँ से देख लेते हैं। Track and field itself is an individual sport. अब ये जो track and field है ना, अलग से अपना एक खुद का एक इंडिविजुअल सेपरेट एक स्पोर्ट है, कंसिस्टिंग ऑफ 30 डिफरेंट इवेंट्स, और 30 अलग अलग टाइप के इवेंट इसमें आप कंसिडर कर सकते हो, ठीक है ना। रनिंग जो होती है वो भी कई टाइप की हो जाती है ना स्टूडेंट, इस टाइप से। और ये तो जंपिंग वाले कुछ अलग से गेम हो जाते हैं ना, जेवेलिन थ्रो वाले गेम्स हो जाते हैं। तो इसको कंसीडर करें तो 30 अलग अलग टाइप के इवेंट इसमें कंसीडर कर सकते हैं हम लोग, ठीक है ना। आगे देखो, modern track and field events began, began, begin की सेकंड फॉर्म है ना, began in England in the beginning of eighteenth, eighteenth century, mostly in the form of running and walking races. देखो जो आजकल जो खेले जाने वाले track and field event है ना, इसकी शुरुआत हुई थी इंग्लैंड में, है ना, 18वीं शताब्दी के शुरुआत में, एटीन्थ सेंचुरी के स्टार्टिंग में इंग्लैंड में इसकी शुरुआत हुई थी। Mostly in the form of running, और ये जो गेम थे ये रनिंग और वॉकिंग रेसेस है ना, दौड़ करके रेस कर रहे हैं, पैदल चल चलने वाली एक रेस कर रहे हैं, तो इसी से ये चीज बनी थी शुरुआत में, तो ऐसे ही होता था इस गेम्स में, ठीक है, रनिंग और वॉकिंग वाली रेस लगाई जाती थी बस। The first modern Olympic games held in 1896, पहला जो ओलंपिक गेम था स्टूडेंट जो 1896 में हुआ, consisted mainly of track and field event. सबसे पहला ओलंपिक गेम्स कब हुआ? 1896 में। और उसमें क्या था? कंसिस्टेड मतलब जिसमें जुड़ा हुआ था, क्या जुड़ा हुआ था? Mainly track and field event. उसमें सिर्फ track and field events ही ज्यादा हुआ करते थे। अभी तो कई सारे गेम्स होते हैं, है ना, लेकिन पहले track and field events ही हुआ करते थे, मतलब रनिंग वाले, जंपिंग वाले, थ्रोइंग वाले, इसी टाइप के इवेंट होते थे। The one who participates in these tracks and field events is referred to as an athlete. देखो एथलीट किसको बोलते हैं स्टूडेंट? ऐसे जो प्रतिभागी लोग होते हैं ना, जो track and field event में भाग लेते हैं जनरली, उन्हें रिफर किया जाता है, उन्हें क्या कहा जाता है? एथलीट कहा जाता है स्टूडेंट। जो स्विमिंग कर रहा है उसको एथलीट नहीं कहेंगे, है ना। जो चेस खेल रहा है, कैरम खेल रहा है, है ना, फुटबॉल खेल रहा है, इनको हम प्लेयर्स बोल देते हैं या स्विमर बोल देते हैं, सिंगिंग, है ना, स्विमिंग वाले को। लेकिन जो रनिंग करता है, जो जंपिंग करता है, है ना, track and field वाले गेम्स, थ्रोइंग वाले जो गेम्स होते हैं, इनको जो खेलते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम? एथलीट बोलते हैं। हर किसी को एथलीट नहीं बोलते स्टूडेंट, ठीक है ना।
There are certain rules that an athlete has to follow during any track event. देखो स्टूडेंट क्या है यहाँ पर, कुछ रूल्स होते हैं स्टूडेंट जो एथलीट को इस ट्रैक इवेंट में फॉलो करने पड़ते हैं स्टूडेंट, ठीक है। The order of competition in track events is determined by a random draw. एक ड्रॉ कराया जाता है ऐसे सिक्के वगैरह से, और उसके थ्रू जो है कि सीक्वेंस जो है इस कंपटीशन ट्रैक इवेंट्स का उसे डिटरमाइन किया जाता है, उसे रखा जाता है उस हिसाब से, ठीक है ना। Athletes who miss their turn in any an event are not allowed to make it up. देखो अगर कोई इवेंट में किसी गेम्स में आपने क्या कर दिया, आपने टर्न मिस कर दिया, आप आए नहीं है ना, टाइम पे नहीं पहुँच पाए, तो क्या कर देते हैं, आपको उसे अलाउ नहीं किया जाता उसे फिर से करने के लिए, आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाते हैं, ठीक है ना। An athlete who is late without valid reason may be disqualified for the competition. देखो ऐसे कोई एथलीट होते हैं जो बिना किसी कारण के ही क्या हो गए हैं स्टूडेंट, काफी लेट हो चुके हैं गेम्स के लिए, है ना, उन्हें डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाता है, गेम से बाहर कर दिया जाता है फॉर द कंपटीशन, कंपटीशन से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है प्रतियोगिता से। जजेस have the authority to let an athlete take a turn in case there is interference of events. देखो स्टूडेंट क्या होता है, जो जजेस लोग होते हैं ना, जो अथॉरिटी होती है जो कंपटीशन को कराती है, है ना, लेट वो करने देती है एन एथलीट, लेट मतलब करने देना, एथलीट को करने देती है क्या, टेक अ टर्न, उसको अपनी चांस आने देती है, उसे खेलने देती है, ठीक है। इन केस कब, किस शर्त पर, there is interference of events. अगर एक एथलीट है उसने दूसरे इवेंट में भी भाग लिया हुआ है और उस इवेंट में अगर वो बिजी है तो दूसरे किसी इवेंट में उसकी टर्न नहीं आ पाई, तो उसे पूरा मौका मिलता है कि बाद में उसकी टर्न आ जाए, ठीक है ना, उसे मौका देती जो अथॉरिटीज है, जजेस लोग है, ठीक है ना। ठीक है, competitors must wear shorts and jersey और स्किन टाइट सूट। जो कॉम्पिटिटर्स होते हैं ना स्टूडेंट, उन्हें शॉर्ट्स पहनना पड़ता है। जैसे देख, आप देख पा रहे हैं ना यहाँ पर देखो शॉर्ट्स पहने हुए हैं उन लोगों ने ना, इस टाइप के शॉर्ट्स, ठीक है ना, छोटे कपड़े। और क्या पहनना पड़ता है, एंड जर्सी एक होती टी शर्ट है ना, और स्किन टाइट सूट, ऐसे कपड़े नहीं पहनना जो बिल्कुल ढीले ढीले हैं बिल्कुल, है ना, फंसने वसने जैसे भी दिक्कत हो सकती है उसमें, इसलिए स्किन से चिपके हुए जो सूट्स होते हैं उनके, उन्हें ही पहनना प्रेफर करना पड़ता है उन्हें, ठीक है ना। ठीक है, आगे देख लेते हैं स्टूडेंट। Athlete may wear shoes with the maximum of 11 cleats, nails जिसको बोलते हैं। देखो जो शूज होते हैं ना, जूते होते हैं एथलीट के, उसमें ना स्टूडेंट कम से कम 11 नेल्स मतलब क्लेट्स होने चाहिए ऑन ईच शूज, हर एक जूते में, एक जूते में 11 दूसरे में 11, ऐसे वहां पर क्या होना चाहिए, क्लेट्स होने चाहिए। अब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा क्लेट्स क्या होता है, है ना, ऑन ईच शूज, अभी समझ, समझ, समझ में आ जाएगा। टू प्रोवाइड बेटर ग्रिप, इससे क्या होता है, ग्रिप अच्छा बनता है, फिसलता नहीं इंसान दौड़ते time. And even can be barefoot, या फिर वो बेयरफुट भी बिना जूते के भी दौड़ सकते हैं, है ना। यूजुअली uh, अक्सर क्या होता है, an athlete uses five to six cleats in each spike, और जो हर एक स्पाइक में है ना, हर एक जूते में जो ऐसा जो निकला होता है ना स्टूडेंट, जो नेल्स, उसमें भी हल्के से कुछ कुछ ऐसे दाने दाने टाइप की कुछ ऐसे डिजाइन होती, तो six cleats in each spike, हर एक स्पाइक में कम से कम छह छह क्लेट उनके होते हैं, ठीक है। देखो अभी आपको ये चीज समझ में आ जाएगी, मैं आपको लेकर के चलता हूँ। देखो यहाँ इमेज में आप देख पा रहे हो है ना, देखो क्या है ये, देखो कुछ स्पाइक बने हुए नेल्स, ठीक है ना। इन नेल्स में भी कुछ जैसी डिजाइन होती है तो उसमें भी कुछ और रफ सरफेस, इससे क्या होता है ग्रिप अच्छी बनती है ना। देखो यहाँ पर ये डायग्राम में देख पा रहे हैं कुछ स्पाइक्स यहाँ पर दिए हुए, देखो ये निकला हुआ हिस्सा, देखो देख पा रहे हैं, इसी को बोलते हैं स्पाइक या नेल्स, ठीक है ना, ठीक है, या क्लेट्स भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये देखो देख पा रहे हैं स्टूडेंट, है ना, हाँ। अब देखो यहाँ पर भी थोड़ा सा एक डायग्राम में आप देख पाएंगे अच्छी तरह से, देख पाएंगे, ठीक है। ये स्पाइक ये निकला हुआ हिस्सा, समझ में आ रहा है आपको, ये शूज का डायग्राम है स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं स्पाइक्स लगे हुए हैं, ठीक है। ये ये क्या होता है, ग्रिप होता है, फ्रिक्शन से बचाते हैं, दौड़ते टाइम फिसलेंगे नहीं, और जूतों की जो लाइफ है वो भी अच्छी होती है स्टूडेंट, तो प्रॉपरली ये ग्रिप के लिए ही होता है, ठीक है ना। चलो और कुछ चीजें होगी तो मैं आपको बताते जाऊंगा student. There are generally two types of tracks. देखो अब बहुत काम की चीज समझते हैं, सारी चीजें काम की है। देखो क्या है, हम्म there are generally two types of tracks. देखो जो ट्रैक होते हैं ना, जहां पर आप रनिंग करते हैं ना, एक रोड टाइप का, सड़क टाइप का, ठीक है ना, उसको ट्रैक बोल देते हैं, ठीक है, रनिंग ट्रैक, ठीक है। तो जो ट्रैक होते हैं दो टाइप के होते हैं, एक तो 400 मीटर्स वाला एंड 200 मीटर का एक ट्रैक होता है स्टूडेंट, ठीक है। 400 मीटर लंबा एक ट्रैक होता है, एक होता है 200 मीटर लंबा एक ट्रैक होता है स्टूडेंट, ठीक है ना। But standard track is 400 metre with 8 lanes. जो स्टैंडर्ड होता है, जो काफी ज्यादा जो मान्यता जिसको मिली होती है स्टूडेंट, है ना, वो क्या होता है, स्टैंडर्ड साइज जो होता है बहुत सही, वो होता है 400 मीटर लंबा ट्रैक होता है, और एक पूरे ट्रैक में लेन कितनी होती है, 8 लेन, मतलब एक एथलीट यहाँ दौड़ेगा, दूसरे की एक पट्टी अलग होती लाइन, ये तीसरे की लाइन, ऐसी चौथे की, तो ऐसी 8 अलग अलग ऐसी एक पट्टियां है ना होती, जहां पर क्या होता है एथलीट दौड़ता है। तो ये पूरा ट्रैक है कितने का, 400 मीटर का ऐसा लंबाई में, ठीक है ना।
और एट यहाँ पर ऐसी लेंस बनी हुई है, ठीक है student. Track can be laid on various types of surface like grass. ये जो ट्रैक होता है वो घास का भी बना हो सकता है, ग्रास, ग्रास के ऊपर दौड़ाया जा सकता है आपको घास के ऊपर, ठीक है ना स्टूडेंट। क्ले का, मिट्टी का भी हो सकता है नॉर्मल सा, और सिंथेटिक भी हो सकता है, कुछ मैट बिछी होती उसको बोला सिंथेटिक, है ना, इस टाइप का हो सकता है उसका जो सरफेस है ट्रैक का। It may have minimum six to maximum ten lane, और इस ट्रैक में कम से कम छह लेन हो सकती या फिर अधिकतम टेन लेंस हो सकती है। ये ट्रैक जो है उसमें जो एक साथ छह लोग भी दौड़ सकते हैं कम से कम, या अधिक से अधिक दस लोग एक साथ दौड़ सकते हैं, क्योंकि टेन लेन भी वहां पर हो सकती है। The starting point of a track is called stagger. Stagger किसको बोलते हैं? जहां पर सब लोग ऐसे बैठ करके फिर वो गन शॉट का वेट करते हैं, जैसे ही फायर होता है वैसे ही दौड़ते हैं, तो जहां पर जो स्टार्टिंग पॉइंट है उसको स्टैगर बोलते हैं स्टूडेंट, ठीक है ना। All lines of track are marked 5 centimeter thick except the arch of javelin that has thickness of 7 centimeter. जो ट्रैक होता है उसका जो थिकनेस होता है स्टूडेंट हर तरफ से वो क्या होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर थिक होना चाहिए वो सरफेस कम से कम, ठीक है ना, ऊपर वाली जो मेन है। जैसे कि यहाँ पर उन्होंने सिंथेटिक लगा दिया जो प्लास्टिक वाला, तो मेट भी 5 सेंटीमीटर होना चाहिए, मिट्टी की परत या घास, इस टाइप से वो देखा जाता है, ठीक है ना। जबकि जो जेवेलिन होता है, जेवेलिन मतलब जो भाला फेंका जाता है ना, आर्च ऑफ जेवेलिन मतलब भाला जो नुकीला वाला फेंका जाता है, उसका जो ट्रैक होता है वो सेवन सेंटीमीटर का होता है। In track event like relay races there is an exchange zone where two runners exchange their baton, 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 इसको क्या बोलते हैं, बैटन, है ना। एक प्रकार की स्टिक होती है, आपने देखा होगा स्टैंड, जो रिले रेसेस होती है उसमें एक स्टिक पकड़ के दौड़ते हैं और सामने वाले को स्टिक देते हैं, फिर हम वहीं रुक जाते हैं, वो स्टिक लेके फिर इधर दौड़ता है, तो दो लोग कंबाइन होकर के इस रेस में पार्टिसिपेट करते हैं स्टूडेंट, ठीक है ना। तो अब यहाँ मैं आपको बताता हूँ बैटन क्या होता है, एक स्टिक किस टाइप की वहां पर दिखाई देती है स्टूडेंट, है ना। देखो यहाँ पर बैटन आपको दिख पा रहा है, देखो इस टाइप की कोई स्टिक होती, ये रिले रेस में पकड़ के दौड़ा जाता है, ठीक है, इस टाइप से देख पा रहे हैं आप लोग, ठीक है, ये सब स्टिक्स है, ओके, ठीक है। एक और चीज मैं बता देता हूँ, आगे जरूरत पड़ेगी। देखो हर्डल रेस लिखा हुआ है, हर्डल रेस ट्रैक इवेंट, इसमें क्या होता है, बीच में देखो ये ऑब्स्टेकल, कुछ रॉड्स लोहे की लगा दी गई यहाँ पर, है ना, उसके ऊपर से छलांग मारते हुए बीच में दौड़ना पड़ता है। देखो दौड़ते दौड़ते आ रहे हैं और बीच में यहाँ पर जंप करना पड़ गया, अचानक से ये जंप करना पड़ गया, तो ये होती है हर्डल। हर्डल का मतलब होता है ऑब्स्टेकल, है ना, कुछ सामने लगा देते हैं अवरोध। देखो ये हर्डल रेस, ये वुमन लोग हैं यहाँ पर, वुमेन्स, है ना। ये देखो हंड्रेड मीटर हर्डल, ठीक है, देखो हंड्रेड मीटर, मीटर जो हर्डल रेस में जो हंड्रेड मीटर की जो रनिंग होती वो वुमन की होती है, विमेन की, और जो मैन होते हैं उनकी वन हंड्रेड टेन मीटर की होती है। समझ में आ गया, यहाँ हंड्रेड मीटर है इसलिए वुमन है, अगर जेंट्स लोग की होती तो वो वन हंड्रेड टेन मीटर की होती है वो हर्डल रेस। समझ में आ गया, वो अभी पढ़ेंगे इस चैप्टर में, ठीक है, पर पहले, पहले मैंने आपको बता दिया स्टूडेंट, ठीक है। इसी पेज में थे क्या स्टूडेंट? हम्म, ठीक है, यहीं पर थे ना।
तो एक एक लाइन का मीनिंग आप हम समझते चलेंगे स्टूडेंट, ठीक है। The starting point of a track, उसको क्या बोलते हैं, स्टैगर्ड। ऑल लाइंस कितनी होती है, फाइव सेंटीमीटर थी, ये भी मैंने हमने पढ़ ली है। अब देखो it is twenty metres distance marked with indication on each lane. देखो अब लेन में आप दौड़ रहे हैं तो हर 20-20 मीटर पर कुछ इंडिकेशन होता है, हाँ आपने 20 मीटर दौड़ लिया, फिर 20 मीटर पे कुछ इंडिकेशन ऐसा होगा हर लेन पे होता है, ठीक है ना, जिससे रनर को पता चले कि हाँ मैं 20 मीटर दौड़ा, अब ये 20 मीटर दौड़ा, इस टाइप से। Finish line is the line over which a race is completed और फिनिश्ड। और एक फिनिश लाइन होती है, है ना, आपने ऐसा दौड़ के आए और इस फिनिश लाइन पे आपकी रेस क्या होती है, कंप्लीट हो जाती, फिनिश हो जाती स्टूडेंट, ठीक है ना। इतना क्लियर है आपको। देखते हैं इस पेज में क्या कुछ दिया हुआ है स्टूडेंट, ठीक है। हम्म, देखो क्या कहा है, ट्रैक इवेंट्स, जो track events student consists of sprint, consist of का मतलब होता है मिलकर बने होना। जो ट्रैक इवेंट है वो किस किस चीज से मिलकर बने होते हैं, स्प्रिंट से, मतलब जो कम लंबाई की जो रेस होती है, middle and long distance races. देखो स्प्रिंट रेस, मिडिल रेस और लॉन्ग डिस्टेंस रेसेस से मिलकर बने होते हैं आपके track event. Sprint in sprints are short distance races. देखो अरे क्या हो गया, कोई बात नहीं स्टूडेंट। हम्म, ये जो स्प्रिंट्स होते हैं स्टूडेंट, ये क्या होते हैं, शॉर्ट डिस्टेंस रेसेस होती है स्टूडेंट, ठीक है। हम्म, देखो short distance races which are run in full speed and with maximum strength. देखो अब शॉर्ट डिस्टेंस मतलब 100 मीटर की, 200 मीटर की दौड़ है मान लो, ठीक है, 400 मीटर तक की, तो इसमें क्या करना पड़ता है देखो, which are run in full speed with maximum strength, तो पूरी स्ट्रेंथ के साथ आपको बहुत ज्यादा स्पीड से दौड़ना पड़ता है, है ना। जो सबसे ज्यादा फास्ट दौड़ना यहाँ पर पड़ता है आपको छोटी दौड़ में, जो स्प्रिंट स्प्रिंट्स रेसेस होती है उसमें। तो sprint event involve several qualifying heats. Heats का मतलब क्या है, कई सारे पार्ट होते हैं ना, इसको क्वालिफाई करना है तो पहले आपका देखो सबसे पहले तो नॉर्मल सी रेस होती है, फिर एक आ, मतलब समझ रहे हो competition में फिर आ, देखो सेमीफाइनल होता है, फाइनल होता है। तो फाइनल तक पहुँचने के लिए आपको कई सारे हीट्स मतलब क्या होता है स्टूडेंट, मतलब जो पार्ट होते हैं ना, देखो हीट्स का मतलब यहाँ पर लिखा है मैंने प्रिलिमिनरी कॉन्टेक्स्ट, है ना, कई सारे छोटे छोटे कॉन्टेक्स्ट होते हैं, प्रतियोगिताएं होती है, उससे में आपको पार्टिसिपेट कर करके आप आगे तक पहुँच पाते हैं, उसको बोला है आपका हीट्स, ठीक है, प्रिलिमिनरी कॉन्टेस्ट, ठीक है, हम्म, ठीक है। देखो आगे, तो ये क्या होते हैं स्प्रिंट रेसेस में क्या होते हैं स्टूडेंट, इन्वॉल्व सेवरल रेसेस, कई टाइप की रेसेस होती है student which are run full speed में, जिसे दौड़ना पड़ता है, और स्प्रिंट जो इवेंट होते हैं इन्वॉल्व सेवरल क्वालिफाइंग हीट्स, ठीक है ना, कई सारी चीजों को क्वालिफाई करना पड़ता है, ऐसे पड़ाव कहना चाहिए हीट्स का मतलब, है ना। तो देखो अब इनमें से इतने सारे पड़ाव को पार करने के बाद सिलेक्टेड एट रनर्स, आठ रनर को, धावकों को सिलेक्ट किया जाता है with the best times run in the final, ताकि वो बेस्ट टाइम, देखो eight runners with the best time. Best time का मतलब क्या है, अपने समय में सबसे अच्छे दौड़ने वाले एट रनर को सेलेक्ट किया जाता है run in the final, final में दौड़ने के लिए। The lanes are assigned, assigned मतलब सौंपा जाता है, है ना, according to their best times obtained in the heats with the fastest runner in the center lane. जो एकदम फास्टेस्ट रनर होते हैं, है ना, वो एट में से भी उन्हें सेंटर वाली लेन में रखा जाता है, तो सेंटर लेन में रखा जाता है, ठीक है ना, ठीक है। तो ये है असाइन मतलब सौंपा जाता है जो लेन, देखो लेन होती है ना एक पूरे ट्रैक में, ये देखो एक दो तीन चार, तो सेंटर वाली जो लेन होती है उस टाइम असाइन मतलब सौंपा जाता है according to their best time, अपने बेस्ट परफॉर्मेंस के हिसाब से, है ना, obtain in the heats, heats मतलब जो पुराने इवेंट है उसमें जो सबसे अच्छा जिसने परफॉर्म किया है उसके हिसाब से, विद द फास्टेस्ट रनर, इसलिए फास्टेस्ट जो रनर होते हैं उन्हें सेंटर की लेन में रखा जाता है स्टैंड, ठीक है ना, अच्छे परफॉर्मर्स को। तो sprint has three phases, acceleration phase, maintain phase and finish phase. जो होता है ये स्प्रिंट रेस, ये तीन फेज में होती है। सबसे पहले तो एसेलरेशन रेस का मतलब क्या होता है, फेज, ये एक फेज होता है मतलब पार्ट, तीन पार्ट में होती है, जहां पर सबसे पहले तो आपको अपनी स्पीड बढ़ानी होती है। जैसे कोई कार वार भी हम स्टार्ट करते हैं तो शुरू में हम क्या करते हैं, स्पीड कम से बिल्कुल बढ़ाते हैं और फिर उसी स्पीड को कुछ देर तक मेंटेन रखना पड़ता है, बिल्कुल मेंटेन फेज। देखो सबसे पहले तो जीरो से आप एकदम मैक्सिमम स्पीड पे पहुंच गए, तो मैक्सिमम में पहुंचते तक का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं एक्सेलरेशन फेज, ठीक है ना। और दूसरा उसी स्पीड को मेंटेन करके रखना पड़ता है, मेंटेन फेज। और लास्ट में आपको अपनी स्पीड को जितना आप बढ़ा सकते हो उतना बढ़ा के आपको फिनिश फेज में पहुंचना पड़ता है। फिनिशिंग में देखते हुए पूरी ताकत झोंक देते हैं लोग, तो तीन फेज में खत्म होती है। अब देखो मिडिल डिस्टेंस रेस के बारे में आप समझते हैं। Middle distance race include the race from 800 metre से 1500 मीटर। देखो जो 800 मीटर से 1500, 1500 मीटर के बीच की जो दौड़ होती है ना, इसको बोलते हैं मिडिल डिस्टेंस रेस, ठीक है। बहुत कम भी डिस्टेंस नहीं है और ज्यादा भी नहीं है। द स्पीड एंड एंड्योरेंस, यहां पर आपको स्पीड तो लगेगी लेकिन एंड्योरेंस का मतलब होता है ड्यूरेबिलिटी, कि कितने देर तक आप उस स्पीड को मेंटेन कर सकते हैं, कितने देर तक आप दौड़ सकते हैं, क्योंकि टाइम ज्यादा लगता है ना, लंबी रेस है, तो स्पीड की जरूरत है, एंड्योरेंस मतलब ड्यूरेबिलिटी की भी जरूरत है आपकी, कितने देर तक आप कैपेसिटी की भी जरूरत है। And require are are required in such race, उसमें इन टाइप की रेस में इसकी जरूरत पड़ती है, स्पीड की भी और एंड्योरेंस की भी, ठीक है ना। An athlete can succeed in these races only when he possesses both these qualities. जो एथलीट होता है सक्सेस हो सकता है इस रेस में जिसके पास ये दोनों क्वालिटी हो, पजेस मतलब होना, जिसके पास ये दोनों क्वालिटी हो, स्पीड भी हो और एंड्योरेंस भी हो। Generally a uniform pace is maintained in such races.
जो यूनिफॉर्म पेस का मतलब होता है एकदम यूनिफॉर्म स्पीड, एक जैसी स्पीड को मेंटेन रखा जाता है इस टाइप की रेस में, काफी देर तक उसी स्पीड से दौड़ना रहता है। एंड इन द एंड, और आखिरी में the race is won in full vigour, और एकदम जो रेस है वो खत्म होती है, वो जीती जाती है फुल विगर मतलब फुल स्ट्रेंथ के साथ, आखिरी में पूरी ताकत झोंक देनी पड़ती है, ठीक है। अब लॉन्ग डिस्टेंस रेस की बात करते हैं ना। अभी हमने क्या देखा स्टूडेंट, स्प्रिंट देखा, शॉर्ट मिडिल डिस्टेंस रेस देखा, अब देखेंगे लॉन्ग डिस्टेंस रेस। तो इस टाइप की रेस में क्या होता है student, as the name itself indicate, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, सिग्निफाइज बता रहा है, races that cover long distances like 300 metre, ऐसी रेस जो लंबी डिस्टेंस को कवर करती है, जैसे 3000 metre, 5000 metre, 10000 metre. Cross country, एक क्रॉस क्रॉस कंट्री भी रेस होती है जिसको 20 किलोमीटर की रेस होती, एंड मैराथन, मैराथन भी बहुत लंबी 10-10 किलोमीटर, उसमें 20-20, 25-25, 30-30 किलोमीटर वहां पर दौड़ा जाता है स्टूडेंट, है ना। तो इस टाइप की जो रेस है लॉन्ग डिस्टेंस रेस है। मैराथन में आपने कभी दौड़ा होगा मेरे ख्याल से। The endurance counts in these races, और इस रेस में स्पीड की ज्यादा जरूरत नहीं है, इसमें आपके एंड्योरेंस की जरूरत है, मतलब कितना देर तक आप दौड़ सकते हो उसको बोला एंड्योरेंस, है ना, कितना टाइम आप रनिंग कर सकते हो, कितने देर तक, तो यहाँ एंड्योरेंस की ज्यादा जरूरत है, ठीक है ना। The athlete has to keep his body straight, athlete जो होते हैं रनर, उनको अपनी बॉडी स्ट्रेट सीधी रखनी पड़ती है, bend a little in forward direction, और आगे की तरफ हल्की सी झुकी रख सकते हैं बॉडी को। Head straight and eyes fixed on the track, देखो अपने नजर बिल्कुल सीधी, अपना सर को सीधा रखना है और ट्रैक पर ही अपनी नजर रखनी, इधर उधर नहीं। Arms are loosely lifted in the forward direction, जो भुजाएं होती, आर्म्स होती, वो थोड़ी सी आगे लिफ्ट उठी हुई होनी चाहिए आगे के डायरेक्शन में। द एल्बो, जो एल्बो होते हैं, एंड फिस्ट, और जो आपकी जो मुट्ठी होती है, आर नेचुरली क्लोज्ड, एल्बो ऐसे थोड़े से मुड़े होना चाहिए आपकी कोहनियां, और मुट्ठी बंद होनी चाहिए हल्की सी, है ना, नेचुरल वे में। The forward actions of legs and arms needs to be a natural one, जो आगे का जो एक्शन है आगे बढ़ने का, आपके लेग्स का, आपके आर्म्स का, है ना, वो नेचुरल होना चाहिए, ज्यादा बनावटी नहीं होना चाहिए, जैसा आप नॉर्मली दौड़ते वैसा ही होना चाहिए स्टूडेंट, ठीक है ना, ताकि आप लंबे समय तक दौड़ सको। While running the toe should, toe मतलब पैरों की जो उंगलियां होती, पंजे, है ना, toe should come in contact with the ground in order to obtain greater push. तो आपकी जो पांचों उंगलियां हैं वो ग्राउंड के कांटेक्ट में आना चाहिए रनिंग के टाइम, है ना, with the ground in order to, किस वजह से, किस लिए, ऑब्टेन ग्रेटर पुश, जिससे कि आप अच्छा ज्यादा ग्रेट पुश मतलब अच्छा धक्का दे सके ग्राउंड को और स्पीड को अपनी आप मेंटेन रख सके, ठीक है ना। द स्ट्राइड्स मतलब जो छलांग होती है ना स्टूडेंट, स्ट्राइड्स मतलब क्या होता है, छलांग, ठीक है ना। क्या हो जा रहा है यहाँ पर, कोई बात नहीं स्टूडेंट, हाँ कहाँ पर थे, हाँ यहाँ से स्ट्राइड से, ठीक, ओके यहाँ पर थे, okay. The strides should be short and uniform and the body should be relaxed throughout the race. जो आपकी स्ट्राइड का मतलब होता है कदमों की जो स्पीड है, है ना, छलांग जो आप लगा रहे हैं दौड़ते दौड़ते जो कदम बढ़ा रहे हैं उसको बोलते हैं स्ट्राइड। तो वो क्या होना चाहिए, शॉर्ट, यानी बहुत बड़े बड़े कदम फेंक के नहीं दौड़ना है, है ना, शॉर्ट शॉर्ट होना चाहिए आपकी स्ट्राइड छलांग। एंड यूनिफॉर्म मतलब वैसी, कई बार ज्यादा बड़े कदम फैला के दौड़ रहे हैं, कभी शॉर्ट कदम फैला रहे हैं, आपको एक जैसे ही कदमों के आपकी स्ट्राइड होना चाहिए, आपकी छलांग होनी चाहिए। और and the body should be relaxed, और अपनी बॉडी को रिलैक्स रखते हुए दौड़ना है। बहुत ज्यादा एक स्पीड के चक्कर में आपको बिल्कुल अपनी मेंटेन करना है, अपनी बॉडी को रिलैक्स कर रखना है थ्रू आउट द रेसेस, यानी आपकी बॉडी कंफर्टेबल रहनी चाहिए स्टूडेंट, ठीक है। Hurdle races is another type of track event. अब हम आते हैं हर्डल रेस के ऊपर। लॉन्ग डिस्टेंस रेस हो गई ना, हर्डल रेस भी एक अलग टाइप की एक ट्रैक इवेंट ही है student, which consist of 100 metre women. देखो हर्डल का मतलब क्या होता है, जहां पर ऑब्स्टेकल लगा देते हैं, बीच में कुछ अवरोध है ना, अभी मैंने आपको दिखाया था। तो इसमें क्या होता है, 10 मीटर की रेस होती है वुमन लोगों की और 110 मीटर की होती है मैन की, जो अभी बताया था। एंड 400 मीटर की होती है जहां पर जेंट्स भी होते हैं, मैन भी होते हैं और चिल्ड्रन भी होते हैं। इससे ज्यादा ही होती नहीं हर्डल रेस, ठीक है ना। In hurdle races the athlete runs in his lane, athlete अपनी लेन में दौड़ते हैं ना। There are 10 hurdles in each lane, और हर एक एथलीट की अपनी लेन में 10 अलग-अलग हर्डल लगाए जाते हैं, ऑब्स्टेकल लगाए जाते हैं, कुछ भी ऐसा जिसके ऊपर से कूद के जाना पड़े, है ना। This race is a combination of running and jumping, तो इसमें रनिंग तो करना है, बीच-बीच में जंपिंग भी करना है, तो दोनों का कॉम्बिनेशन है ये race. The athlete can touch और नॉक डाउन पेनाल्टी, देखो वो देखो एथलीट टच तो कर सकते हैं, हल्का सा चलेगा, या नॉक डाउन पेनाल्टी भी उनको लगेगी, है ना। बट इज डिस्क्वालीफाइड, लेकिन जो एथलीट है उसे डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाता है if deliberately knocks the hurdle, अगर वो एकदम जोर से हर्डल को टकराते हैं तब, ठीक है ना। आगे देखो, no doubt winning these races on international level brings extreme fame and popularity along with a large amount of money to the athletes. No doubt, बिल्कुल शंका की बात ही नहीं कि विनिंग these races, ऐसी रेसों को जीतना, वो भी इंटरनेशनल लेवल पर, वो क्या लेके आता है, एक्सट्रीम फेम, आपकी बहुत नाम शोहरत आपको मिलती है एंड पॉपुलैरिटी भी मिलती है, अलॉन्ग विद, और उसके साथ साथ a large amount of money भी लेकर के आता है टू एथलीट्स, एथलीट्स लोग के लिए, ठीक है ना। बहुत सारा पैसा भी मिलता है अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे इस टाइप की रेस को जीत पाते हैं तो। In order to get all this advantage of being successful, देखो इन ऑर्डर टू का मतलब होता है की वजह से, है ना, किसकी वजह से, get all this advantage of being successful, successful होने की सारे एडवांटेज लेने की वजह से the use of drug has now become very common all around the world. जो कुछ ड्रग्स होते, कुछ दवाइयाँ होती, जो कुछ नशीली दवाइयाँ होती स्टूडेंट, उसका जो यूज है वो कॉमन हो गया है, है ना, पूरी दुनिया में। जो एथलीट्स होते हैं वो क्या करते हैं, देखो जीतना तो है रेस, क्यों जीतना है, क्योंकि पैसे मिलेंगे, नाम मिलेगा, शोहरत मिलेगी, इसलिए वो क्या करते हैं, कुछ ड्रग का यूज करते हैं जो थोड़ी देर के लिए बॉडी को बहुत ज्यादा एनर्जी दे देते हैं स्टूडेंट, है ना। हालाँकि बॉडी के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल होते हैं, लेकिन कुछ समय के लिए थोड़ी एनर्जी दे देते हैं, है ना, तो जिससे रेस को क्वालिफाई करने में, जीतने में थोड़ी सी आसानी हो जाती है स्टूडेंट, बॉडी बहुत एनर्जाइज्ड हो जाती है, ठीक है ना। तो ये जो यूज है ना इसका, ये बहुत ज्यादा कॉमन हो गया है पूरी दुनिया में, ठीक है ना। एथलीट बहुत गलत यूज करते हैं इन ड्रग्स का। The first Olympic athlete known to take drugs was, जो पहला ओलंपिक एथलीट था जो जाना जाता है ड्रग लेने के लिए, है ना, वो कौन थे? An American marathon runner, American की मैराथन रनर के एक एथलीट थे जिनका नाम है Thomas Hicks. At the 1904 यानी 1904 के जो गेम्स थे इन एस टी लॉसिस मसूरी में, वहाँ पर जो है 1904 में, है ना, जो गेम्स हुए थे मैराथन अमेरिकन के, है ना, लॉस मसूरी में, सेंट लॉस मसूरी में, वहाँ पर ये पाए गए थे स्टूडेंट, ये जाने जाते उन्होंने ड्रग का सेवन किया था, ड्रग यूज किया था अमेरिकन मैराथन में, ठीक है ना। तो वो यानी जाने वहाँ पर पता चला अरे ये तो ड्रग भी यूज करते हैं आजकल एथलीट करके, ठीक है ना। एट दैट टाइम, और उस समय ना there was no clear understanding about the use of drug in sport, तो वहाँ पर लोगों को उतना पता नहीं था भी स्पोर्ट में लोग ड्रग का भी यूज कर रहे हैं रेस जीतने के लिए, उतनी क्लियर अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, है ना। एट द 1960 ओलंपिक इन रोम, लेकिन रोम में 1960 को जो ओलंपिक किए गए ना, अ स्वीडिश साइकिलिस्ट, तो एक स्वीडन, स्वीडन के रहने वाले स्वीडिश साइकिलिस्ट जो साइकिल चलाते थे, है ना, उनका नाम था नट जेंसन टुक, नट जेंसन। उन्होंने क्या लिया था, टुक, उन्होंने लिया था कंपाउंड ड्रग, मतलब ज्यादा डोज ले लिया था ड्रग का, to complete compete in the race, इस रेस में कंपीट करने के लिए, जीतने के लिए, ड्यूरिंग विच, जिसके दौरान ही कोलैप्स्ड एंड डाइड, वो क्या हो गए, गिर पड़े और उनकी डेथ हो गई। उन्होंने कंपाउंड ड्रग ले लिया था, ज्यादा मात्रा में ड्रग ले लिया था, है ना, कि उन्होंने स्वीडन के रहने वाले साइकिलिस्ट है जो ओलंपिक हुआ था रोम में, वहाँ पर स्टूडेंट, है ना, उनका नाम था नट जेंसन। उन्होंने क्या लिया था, ज्यादा मात्रा में ओवरडोज ले लिया था ड्रग का, जिसलिए इस रेस को जीतने के लिए, और ओवरडोज की वजह से उनकी डेथ हो गई, कोलैप्स हो गए, वो गिर पड़े।
और ये जो घटना थी, this incident brought lot of pressure to the international sports world and consequently an international Olympic competition established a mandatory dope test for all Olympic athlete in 1967। बात को समझना, इस घटना के बाद ना क्या होगा, बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ गया स्टूडेंट इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के ऊपर, है ना, जो अथॉरिटीज है, जो लोग इंटरनेशनल स्पोर्ट कंडक्ट कराते हैं। एंड कंसिक्वेंटली, और उसी के परिणाम स्वरूप फाइनली क्या हो गया, एन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, जो इंटरनेशनल ओलंपिक कराती है, जो कमेटी थी, है ना, लोगों की जो ग्रुप था, उन्होंने स्टेब्लिश कर दिया एक मैंडेटरी डोप टेस्ट, एक जरूरी होगा, एक डोप टेस्ट कराना ही पड़ेगा सारे ओलंपिक एथलीट के लिए। कब से चालू कर दिया, ये जरूरी कर दिया 1967 से, ठीक है ना। 1960 को इनकी डेथ हो गई और 1967 से कंपलसरी कर दिया बिल्कुल कि एथलीट को रनिंग वनिंग जो भी है पार्टिसिपेट करने से पहले, competition से पहले उनका क्या होगा, एक डोप टेस्ट होगा। ये डोप टेस्ट क्या होता है, इस टेस्ट से पता चल जाता है कि आपने कोई ड्रग लिया है या नहीं। रनिंग होने से पहले एथलीट को क्या किया जाता है, कोई भी competition से पहले उनका डोपिंग टेस्ट किया जाता है, डोप टेस्ट, और उसमें पता चल जाता है अगर आपने कोई ड्रग लिया है तो वहां पता चल जाता है आपको, फिर वहां से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। तो इसकी शुरुआत कब हुई, 1967 में हुई। द टर्म डोपिंग मींस, ये जो डोपिंग है ना, इसका मतलब क्या होता है, यूजिंग ड्रग्स टू इंप्रूव और एनहेंस परफॉर्मेंस। इसका मतलब होता है, डोपिंग का मतलब क्या होता है, किसी ड्रग का यूज करके आप क्या कर सकते हो, अपने एनहेंस करते हो, सुधारते हो, अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने की कोशिश करते हो गलत तरीके से, इसको बोलते हैं डोपिंग, है ना। देखो एक होता है blood doping. Blood doping refers to enhancing performance. देखो ब्लड डोपिंग में भी क्या होता है, आप एनहेंस करते हो, सुधारते हो अपने परफॉर्मेंस को थ्रू किसके द्वारा, through providing extra blood cells to body. अपनी बॉडी में कुछ ज्यादा ब्लड सेल्स अलग से इंजेक्ट करते हैं, है ना, इंजेक्शन के थ्रू लगाते हैं टू बॉडी, सो दैट ताकि, सो that मतलब ताकि more oxygen can be processed, ताकि ज्यादा ऑक्सीजन आपकी बॉडी में प्रोसेस कर सके, मिल सके आपको और आपकी एनर्जी बढ़ सके। लेकिन student it is dangerous and has a risk of several infection. ये बहुत डेंजरस होता है, खतरनाक होता है और कई सारे इन्फेक्शन का भी रिस्क होता है, जैसे कि हार्ट फेलियर और इवन एड्स, एड्स तक भी आपको हो सकता है स्टूडेंट, ठीक है, इस टाइप से Athletics को। तो sport which was once an activity to fill in pleasure time, देखो स्पोर्ट्स एक ऐसी एक्टिविटी थी जो आपके खाली टाइम को, है ना, देखो लेजर, लेजर टाइम का मतलब होता है खाली समय को फिल करने की एक्टिविटी थी, बोरियत को भगाने की एक्टिविटी थी। हैज नाउ बिकम, आज वो बन चुकी है अ वे, एक तरीका बन चुकी है, एक माध्यम बन चुकी है to earn a living for many athlete, है ना, कई एथलीट की अपनी जीविका चलाने का एक माध्यम बन चुकी है स्टूडेंट, ठीक है ना।
आगे देखते हैं। फॉर मैनी एथलीट, लिविंग मतलब जीविका चलाने का माध्यम बन, बन चुकी कई सारे एथलीट का, जो कि एक पहले मनोरंजन का, का एक खेल था खाली। तो factors like athletes desire to success, कुछ सच्चाइयाँ, कुछ फैक्टर है, है ना, कुछ मुद्दे हैं, जैसे कि एथलीट की के अंदर बहुत ज्यादा डिजायर होती, इच्छा शक्ति होती सक्सेस होने की, है ना। The desire to fulfil the expectation, जो उनकी उम्मीद है उसे फुलफिल करने की जो डिजायर होती है of their trainers and family, उनके ट्रेनर्स होते हैं, फैमिली होती है, उनकी अपेक्षाओं को पूरा करने की एक इच्छा होती है। And the glory of victory, और कुछ फैक्टर है, ग्लोरी मतलब जो मान सम्मान मिलता है जीत के बाद, है ना, एंड इकोनॉमिक रिवार्ड, और जो पैसे को वगैरह मिलते हैं, इकोनॉमिक रिवार्ड ऑफ सक्सेस, है ना, इस टाइप की जो चीजें मिलती है ना, ये जो फैक्टर है ऑफन मिसगाइड, यही फैक्टर कई बार मिसगाइड कर देते हैं, भ्रमित कर देते हैं किसको, एथलीट को। एंड दे रिसोर्ट, और उस इसी वजह से वो रिसोर्ट मतलब सहारा ले लेते हैं to the use of drug, in drugs का वो सहारा लेने लगते हैं और क्या करते हैं, किसी भी तरह से बस रेस जीत जाए, बस यही चाहते हैं वो, है ना। जबकि जबकि ड्रग क्या होते हैं, बहुत ही ज्यादा हार्मफुल होते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो आपको ये लेक्चर कैसा लगा स्टूडेंट, आप मुझे जरूर बताइएगा कमेंट वगैरह करके, ठीक है ना स्टूडेंट, आप बताएँगे। Okay, thank you very much my dear.